नमस्कार, Jacha Bacha Medihelp पे आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो का टॉपिक है frequent urination during pregnancy, यानी कि प्रेगनेंसी के दौरान बार बार यूरिन होना, पेशाब होना। प्रेगनेंसी के दौरान बार बार यूरिन की समस्या प्रेगनेंसी के पहली तिमाही से ही महिलाओं में शुरू हो जाती है और ये पूरी प्रेगनेंसी रहती है, जब तक कि डिलीवरी नहीं हो जाती है तब तक रहती है। तो ऐसे में ये जानना बहुत ही ज़रूरी होता है कि क्या प्रेगनेंसी के दौरान बार बार यूरिन होना नॉर्मल है। अगर नॉर्मल है तो प्रेगनेंसी की पहली तिमाही में इसका क्या कारण होता है, प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही में इसके होने का क्या कारण होता है और प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही में इसके होने का क्या कारण होता है। प्रेगनेंसी के दौरान बार बार यूरिन होना कब नॉर्मल होता है, कब एबनॉर्मल होता है, यानी कि प्रेगनेंसी में बार बार यूरिन होने से क्या प्रॉब्लम आ सकती है। इसके अलावा प्रेगनेंसी के दौरान कई महिलाओं में खांसते समय, छींकते समय या हंसते समय यूरिन लीकेज की प्रॉब्लम हो जाती है, तो इसका क्या कारण होता है। इसके अलावा प्रेगनेंसी के दौरान इस बार बार यूरिन होने की समस्या का क्या ट्रीटमेंट है, इसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि इसका क्या प्रिवेंशन है। तो इन सारे सवालों के जवाब आज इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा जिससे कि आपको इन सारे सवालों के जवाब मिल सके। और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगेगा तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। प्रेगनेंसी में बार बार यूरिन होने के कई कारण होते हैं। पहली तिमाही में बार बार यूरिन होने का कारण होता है कि पहली तिमाही में प्रोजेस्ट्रॉन और एचसीजी यानी कि ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन का लेवल जो है वो बढ़ जाता है, जिसके कारण बॉडी में ब्लड वॉल्यूम और फ्लूइड का लेवल बढ़ जाता है, जिससे कि किडनी नॉर्मल दिनों की तुलना में ज़्यादा फंक्शन करने लगती है और ज़्यादा यूरिन बनाने लगती है। किडनी हमारी बॉडी में ब्लड को फिल्टर करने का काम करता है और जो ब्लड का फिल्टर होता है, वेस्टेज होता है, वो यूरिन होता है। तो प्रेगनेंसी के दौरान प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ने के कारण, एचसीजी का लेवल बढ़ने के कारण ब्लड वॉल्यूम बढ़ जाता है, फ्लूइड का लेवल बढ़ जाता है, जिससे किडनी ज़्यादा फंक्शन करने लगती है और ज़्यादा यूरिन बनाने लगती है प्रेगनेंसी के दौरान। तो इससे यूरिन बार बार होने की समस्या होती है। तो ये प्रेगनेंसी की पहले तिमाही में और दूसरी तिमाही में बार बार यूरिन होने का कारण होता है। और प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही में बार बार यूरिन होने का कारण होता है कि प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही में यूट्रस का साइज बढ़ता है, यूट्रस का वेट बढ़ जाता है, जिसके कारण यूट्रस का प्रेशर जो है वो ब्लैडर को प्रेस करने लगता है। ब्लैडर में यूरिन स्टोर होता है तो यूट्रस का प्रेशर ब्लैडर को प्रेस करने के कारण प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही में बार बार यूरिन होने की समस्या को क्रिएट करता है। इसके अलावा प्रेगनेंसी के दौरान कई महिलाओं को खांसते समय, छींकते समय, हंसते समय यूरिन लीकेज की प्रॉब्लम होती है। तो इसका कारण होता है कि प्रेगनेंसी के दौरान प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ जाता है, जिसके कारण बॉडी की जो मसल्स होते हैं वो रिलैक्स हो जाते हैं, यानी कि बॉडी का जो मसल होता है वो रिलैक्स हो जाता है, शिथिल हो जाता है, जिसके कारण जो यूरिनरी ब्लैडर होता है उसकी भी मांसपेशियां शिथिल हो जाती हैं। जो ब्लैडर का स्किन टोन हो जा होता है वो लूज हो जाता है, जिससे कि वो यूरिन को ज़्यादा देर तक होल्ड नहीं कर पाता है, उसके स्किन में लूज हो जाती है। तो इसके कारण खांसते समय, छींकते समय या हंसते समय ब्लैडर पे प्रेशर आता है, जिसके कारण यूरिन लीकेज की प्रॉब्लम होती है। तो ये सारे कारण हैं जिनके कारण प्रेगनेंसी में बार बार यूरिन की समस्या आती है। अब अगर बात करें इसके ट्रीटमेंट की तो देखिए इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं होता है, लेकिन अगर आप प्रेगनेंसी के दौरान बार बार यूरिन की समस्या से परेशान हैं, आप इससे रात में ज़्यादा डिस्टर्ब होती हैं, आपको रात में बार बार यूरिन के लिए जाना पड़ता है, तो अगर आप प्रेगनेंसी के दौरान कुछ खास बातों का ख्याल रखें, कुछ बातों को फॉलो करें, तो आप बार बार यूरिन की समस्या को कंट्रोल कर सकती हैं। तो सबसे पहली बात कि आपको प्रेगनेंसी के दौरान शाम पाँच बजे के बाद से चाय, कॉफ़ी या कोल्ड ड्रिंक, कोई भी कैफिनेटेड प्रोडक्ट जो होते हैं उसका सेवन नहीं करना है। चाय, कॉफ़ी या फिर कोल्ड ड्रिंक्स जो भी कैफिनेटेड प्रोडक्ट होते हैं वो डायूरेटिक्स होते हैं, यानी कि ये यूरिन को बढ़ाते हैं। तो अगर आप शाम पाँच बजे के बाद इसका सेवन करती हैं तो इसके कारण आपको पूरी रात यूरिन की समस्या हो सकती है। तो आप कोशिश करें कि प्रेगनेंसी के दौरान इन सारी चीज़ों का सेवन शाम पाँच बजे के बाद ना करें। दूसरी बात कि रात को सोने से दो घंटे पहले कोशिश करें कि पानी ना पिएं। अब पानी पीने का मतलब ये नहीं है कि आप प्रेगनेंसी के दौरान पानी ही ना पिए। प्रेगनेंसी के दौरान बॉडी को हाइड्रेट रखना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो प्रेगनेंसी के दौरान हर एक लेडीज़ को प्रेगनेंसी के दौरान 10 से 12 ग्लास पानी पीना कंपलसरी होता है। तो आप कोशिश करें कि ये जो 10 से 12 ग्लास आपको पानी पीना है ये आप सोने से पहले ख़त्म कर दें, यानी कि आप सोने से दो घंटे पहले आपका जो पानी पीने का रूटीन है उसको ख़त्म कर दे। तो इससे आप रात को बार बार यूरिन की प्रॉब्लम को कंट्रोल कर सकती हैं। तो इन बातों का आपको ख्याल रखना है। प्रेगनेंसी में बार बार यूरिन आना बिल्कुल ही नॉर्मल होता है, इसके ट्रीटमेंट की कोई ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन हाँ, आप चाहें तो इसको कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी बताया कि अगर आप कुछ बातों को फॉलो करें तो इसको कंट्रोल कर सकते हैं। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आप सबको बताना चाहूँगी कि प्रेगनेंसी में बार बार यूरिन आना नॉर्मल है, लेकिन अगर आपको बार बार यूरिन के साथ और भी कई सारे सिम्टम हैं, कई सारे लक्षण हैं, जैसे कि आपको बार बार यूरिन के साथ पेन हो रहा है, यूरिन में जलन हो रही है, या फिर यूरिन में ब्लड आ रहा है, यूरिन का कलर एबनॉर्मल है, इसके साथ ही यूरिन का जो स्मेल है वो बैड स्मेल है, यानी कि एक गंदी स्मेल है। तो ये सारे यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के सिम्टम होते हैं। तो अगर आपको बार बार यूरिन के साथ ये सारे सिम्टम आ रहे हैं तो हो सकता है कि आपको यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के कारण बार बार यूरिन की प्रॉब्लम हो रही है। तो अगर आपको ये सारे लक्षण दिख रहे हैं तो इस कंडीशन में आपको तुरंत अपने गायनोकोलॉजिस्ट से दिखाना चाहिए और ट्रीटमेंट करवानी चाहिए। अगर प्रेगनेंसी के दौरान यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन को टाइम से ट्रीटमेंट नहीं किया गया तो इसके कारण प्रेगनेंसी में कई सारी समस्याएं आ सकती हैं, कई सारे प्रॉब्लम आ सकते हैं। जैसे कि अगर प्रेगनेंसी की पहले तिमाही में यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन को समय से नहीं ट्रीटमेंट दी गई तो इसके कारण प्रेगनेंसी के पहली तिमाही में स्पॉटिंग हो सकती है, ब्लीडिंग हो सकती है, जिसके कारण प्रेगनेंसी की पहली तिमाही में मिसकैरेज होने के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं। इसके अलावा अगर प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही में या तीसरी तिमाही में यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन को समय से ट्रीटमेंट नहीं किया गया तो इसके कारण प्री मैच्योर डिलीवरी हो सकती है, जिसके कारण जो बेबी होगा वो प्री मैच्योर होगा, उसका बर्थ वेट जो है वो कम होगा। इसके अलावा बेबी में और भी सारे कई सारे बर्थ डिफेक्ट्स हो सकते हैं। इसके अलावा हो सकता है कि बेबी डिलीवरी के बाद सरवाइव कर पाए कि ना कर पाए, इसमें भी थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशन आती है। तो इसके कारण आपको कई सारी प्रॉब्लम आ सकती है प्रेगनेंसी में, तो इसको आप अवॉइड ना करें। तो फ्रेंड्स, I hope कि इस वीडियो से ये पता चल गया होगा कि प्रेगनेंसी में बार-बार यूरिन की प्रॉब्लम क्यों होती है। लेकिन फिर भी अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड, अपनी प्रेगनेंसी से रिलेटेड या फिर अपनी हेल्थ से रिलेटेड कोई भी समस्या हो तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Thank you.